हेलो गाइज, आज के इस वीडियो में हम लोग संयुक्त पैरामेडिकल फार्मेसी एवं नर्सिंग प्रवेश परीक्षा cpnet के नाम से यहाँ पे नर्सिंग पैरामेडिकल फार्मेसी में डिग्री और डिप्लोमा में आपका एडमिशन होगा, वो भी एंट्रेंस के माध्यम से सीबीटी के थ्रू होगा, ऑनलाइन होगा। तो हम लोग देखेंगे स्टूडेंट सेंटर आप लोग का कहाँ जाने वाला है, और ये देखेंगे कि यूपी बोर्ड और सीबीएसई बोर्ड दोनों स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं। इसमें कौन से क्वेश्चन आ आते हैं, ऑब्जेक्टिव आते हैं कि सब्जेक्टिव आते हैं, तो ऑब्जेक्टिव आते हैं। ओनली इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मेरे चैनल पे कराए जाएंगे, तो आप लोग चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लें। फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी इसमें आता है, तो ये टोटल कराए जाएंगे। ये आज के इस वीडियो में हम लोग पूरा रिव्यू करेंगे कि क्या है, अदर स्टेट के स्टूडेंट ये फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, इसका सिलेबस क्या है, पेपर पैटर्न क्या है, बहुत इसमें इंग्लिश हिंदी दोनों आएगा कि एक ही आएगा, एप्लीकेशन फिलअप प्रोसेस देखेंगे और इसमें कौन सी बुक पढ़ें, आपकी रैंक कितनी होनी चाहिए, कौन सी आपको कितनी रैंक होगी तो आपको एक सीट मिल जाएगी, और कौन से कोर्स इसमें है, डिप्लोमा कोर्स, डिग्री कोर्स, तो सब देखेंगे कौन सी इसमें नेगेटिव मार्किंग होती है कि नहीं होती है, और केमिस्ट्री में जो पूछे जाते हैं, फिजिक्स में जो पूछे जाते हैं, बायोलॉजी में कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, और कौन से स्टूडेंट डाल सकते हैं फॉर्म, ट्वेल्थ पास स्टूडेंट या टेंथ पास या बीएससी करने के बाद, तो ये सब पूरा इसमें देखेंगे। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, सब पूरा इसमें देखने वाले हैं। तो इसकी लगभग दो से तीन वीडियो बनेगी मेरे चैनल पे, छोटी-छोटी वीडियो बनेगी, तो आप लोग पार्ट वाइज देख लीजिएगा। एक वीडियो में अगर बनाएंगे तो लगभग तीस से चालीस मिनट की वीडियो बन जाएगी, जो कि आप लोग देखने वाले नहीं हैं, तो छोटी-छोटी वीडियो बनेगी। तो चलिए देख लीजिए, ये विवरण पुस्तिका विश्वविद्यालय के पैरामेडिकल फार्मेसी एवं नर्सिंग पाठ्यक्रम सत्र 2020। आप ये भी जान लीजिए, काफ़ी स्टूडेंट ये भी कमेंट कर रहे थे कि ये सर 2021 के लिए फॉर्म फिलअप हो रहा है कि ट्वेंटी 2020 के लिए, तो 2020 बैच के लिए फॉर्म अभी फिलअप हो रहा है, 21 के लिए फॉर्म अभी आएगा। इस ईयर अभी काफ़ी लास्ट है, तो इसीलिए लग रहा है स्टूडेंट को कि ये 21 के लिए है, नहीं 21 के नहीं, 2020 के लिए है। तो चलिए हम लोग देखेंगे ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ कब से करना है आपको, तो 21 दिसंबर। ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट 21 दिसंबर से शुरू हो गया। Last date of online submission of application 28 को आप लास्ट तक फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, 21 से 28 तक। और आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट कब है, 7 तारीख को है। तो ये इसकी वीडियो सब पड़ गई है, आप लोग देख सकते हैं चैनल पे। तो चलिए हम लोग देखते हैं ये दिया है किस पेज पे क्या जानकारी दी गई है। तो हम लोग विषय सूची देखेंगे, cpnet महत्वपूर्ण सूचनाएं, ये सब हम लोग चलिए हम लोग देखते हैं कि cpnet 2020 से संबंधित। तो ये पूरा हम लोग विवरण देख चुके हैं, एक वीडियो चैनल पे बनी हुई है, आप लोग देख लीजिएगा।
कब से फॉर्म भरे जा रहे हैं और कब एंट्रेंस एग्जाम है और कब आपकी मेरिट, ये इसमें देख लीजिए, सात नंबर देख लीजिए, मेरिट सूचित घोषित करने की तिथि जो है वो तेरह जनवरी है और एंट्रेंस एग्जाम सात तारीख को आपके होंगे और जो इस रिजल्ट आपका आ जाएगा दस को आ जाएगा। मेन जो आएगा मेरिट सूची जो आएगी वो तेरह की आएगी, कितनी रैंक आपकी है और कितने नंबर पर कितनी रैंक है, उसी के आधार पे आपकी काउंसलिंग होने वाली है। और काउंसलिंग की जो प्रक्रिया है वो अभी जब ये मेरिट सूची आ जाएगी उसके बाद आपकी डेट आएगी। तो मेरे चैनल पे सब पूरा आपको कंप्लीट, जब तक आपका यहाँ पे एडमिशन नहीं हो जाता तब तक को, कोई भी इंफॉर्मेशन सभी पड़ेगी। तो आप लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और चैनल को तेज़ी से आप लोग ग्रो भी कराएं। सब्सक्राइबर नंबर काफ़ी से काफ़ी तेज़ी से अपने फ्रेंड्स ग्रुप में, अपने मोबाइल व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक पे सभी जगह शेयर ज़रूर करें। चलिए हम लोग देखते हैं महत्वपूर्ण सूचनाएं, इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। तो फर्स्ट देखते हैं, कह रहा है इस ये कह रहे हैं कि C P N E T two thousand twenty के आयोजन में परीक्षा परीक्षाफल घोषित किए जाने के काउंसलिंग तथा प्रवेश का कार्य उत्तर प्रदेश आयुर्विज्ञान विश्वविद्यालय सैफई इटावा द्वारा संपन्न कराया जाता है। तो ये सही है। यूपी यूएमएस यूनिवर्सिटी ये एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट कराती है cpnet के नाम से। सेकंड देखते हैं, अभ्यर्थियों को उनकी मेरिट के क्रम में उपलब्ध पाठ्यक्रम क्रम पाठ्यक्रमों में से किसी एक पाठ्यक्रम में काउंसलिंग के माध्यम से प्रवेश दिया जाएगा। तो सही है, जो आप परफॉर्मेंस करेंगे उसी के आधार पर आपको काउंसलिंग के थ्रू सीट प्रोवाइड की जाएगी। थर्ड नंबर पे देखेंगे, C P N E T two thousand twenty की संबंधित तिथियों में किसी भी प्रकार के परिवर्तन होने की दशा में सूचना विश्वविद्यालय की website W W dot U P U M S dot A C dot in पर आप लोग को कोई भी अगर आप लोग को कोई भी अगर परिवर्तन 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 होता है तो आप लोग को मेरे चैनल पे तुरंत मिलेगी। तो फोर्थ नंबर देखते हैं, आवेदन केवल ऑनलाइन माध्यम से स्वीकार होगा, कोई भी प्रार्थना पत्र डाक, ईमेल या व्यक्तिगत रूप से स्वीकार नहीं किया जाएगा। तो आप लोग को फॉर्म तो अप्लाई कैसे करने हैं, ऑनलाइन ही करने हैं, ये तो पता है कि ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करने हैं। फाइव नंबर देखते हैं, फाइव नंबर कह रहा है कि इस विवरण पुस्तिका में उल्लिखित अर्हता खंड के अनुसार ही आवेदक के अपनी पा, पात्रता का आंकलन स्वयं करना होगा। पात्रता मूल प्रमाण पत्रों के आधार पर काउंसलिंग प्रवेश के समय ही सुनिश्चित होगी। अयोग्य अभ्यर्थी प्रवेश के योग्य नहीं होंगे और वह इसके लिए स्वयं उत्तरदायी होंगे। तो ये आपका जो क्वालिफिकेशन के सम, समकक्ष में कह रहा है। और सिक्स नंबर देखते हैं, विभिन्न पाठ्यक्रमों में आवेदन हेतु एक ही आवेदन पत्र भरना पर्याप्त है, अतः विभिन्न पाठ्यक्रमों हेतु अलग अलग आवेदन पत्र नहीं भरना है। तो जितने भी कोर्स यहाँ पे हैं सभी के लिए एक ही फॉर्म भरे जाएंगे, आपको मेरिट के हिसाब से, नंबर के हिसाब से आपको सीट मिलने वाली है।
चलिए सेवन नंबर देखते हैं। अपूर्ण आवेदन निरस्त कर दिया जाएगा और इस संबंध में किसी भी प्रकार का पत्राचार मान्य नहीं होगा। एट नंबर, अभ्यर्थी विवरण पुस्तिका सावधानी पूर्वक अध्ययन करने के पश्चात ही ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया प्रारंभ करें। एक से अधिक आवेदन स्वीकार नहीं होगा। आवेदन प्रक्रिया पूर्ण होने के पश्चात किसी भी प्रकार का परिवर्तन संशोधन मान्य नहीं होगा। तो आप समय से आप 21 से 28 तक फॉर्म भरे जाएंगे, उसी के बीच में आप फॉर्म भर लेंगे। तो कल से आप फॉर्म भरना शुरू कर देंगे। उत्तर प्रदेश नाइन्थ नंबर देखते हैं। उत्तर प्रदेश आयुर्विज्ञान विश्वविद्यालय सैफई इटावा द्वारा CPNET 2020 के लिए विश्वविद्यालय द्वारा किसी प्रकार की कोचिंग नहीं दी जाती और ना ही ऐसे किसी कोचिंग संस्थान का विश्वविद्यालय से कोई संबंध है। तो ये ट्वेल्थ पास स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं फॉर्म, टेंथ पास नहीं कर सकते हैं, उनको ट्वेल्थ पास होना ज़रूरी है। बीएससी जो पास ट्वेल्थ के बाद चाहे जो आप कोर्स कर रहे हो तो आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, बट आपको ट्वेल्थ पास होना ज़रूरी है। टेंथ नंबर देखते हैं। CPNET परीक्षा से संबंधित समस्त विविध विवाद उत्तर प्रदेश उच्च न्यायालय इलाहाबाद पीठ के क्षेत्राधिकार में ही होता है। परीक्षा एवं प्रवेश संबंधित समस्त सूचनाएं विश्वविद्यालय की website W W dot E dot in A C dot in पे आपको ये सब सुविधा, अगर फॉर्म में कोई दिक्कत हो भरने में तो आप इस पे कॉल कर सकते हैं, जो कि लगता नहीं है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं पाठ्यक्रम में कोर्स के नाम, अवधि, सीटों की संख्या व शैक्षणिक योग्यता। चलिए देखते हैं हम लोग कितनी सीटें किस कोर्स में हैं और कौन से स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं, पूरा ये देखते हैं। तो फर्स्ट पे दिया गया है BMLT दिया गया है, bachelor of science in medical laboratory technician, जो कि ये डिग्री कोर्स है। कितने साल की है? तीन साल का कोर्स है, छः माह की इंटर्नशिप है, जो कि आप यहीं के मेडिकल कॉलेज में से आप कर सकते हैं। सिक्सटी सीटें हैं, साठ सीटें हैं। और बीपीटी फिजियोथेरेपी की बैचलर ऑफ फिजियोथेरेपी पैरामेडिकल का कोर्स है, चार वर्ष का कोर्स है, छः माह की इंटर्नशिप है, साठ सीटें हैं, इसमें भी साठ सीटें, इसमें भी साठ सीटें। अब आएंगे थर्ड नंबर पे, B R I T bachelor of science in radiological emergency technique, paramedical तीन वर्ष का कोर्स है, छः माह का इंटर्नशिप है, साठ सीटें हैं। और फोर्थ नंबर पे दिया गया है B optometry, bachelor of optometry paramedical का कोर्स है, चार वर्ष की कोर्स है और तीन वर्ष आपका शैक्षणिक एवं एक वर्ष इंटर्नशिप चलने वाली है। तो आपका साढ़े चार साल पूरा लगने वाला है। तो आप लोग ये पूरा देख लीजिएगा, चार एक पाँच साल लगेगा। और इसमें कितनी सीटें हैं? साठ सीटें हैं। अब देख लीजिए ये, और आप पाँचवा नंबर भी देख लीजिए, बी फार्मा। बी फार्मा को अलग से देखते हैं। ये जो चार नंबर तक दिया गया है, ये स्टूडेंट सिर्फ पीसीबी फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी वाले स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं, ना मैथ वाले ना कॉमर्स वाले नहीं, ओनली बायोलॉजी साइंस वाले स्टूडेंट ये फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, ये चारों।
अब आते हैं फाइव नंबर के लिए जो पी बी फार्मा है। बी फार्मा के ये देख लीजिए चार वर्ष का कोर्स है और आठ सेमेस्टर कराए जाते हैं। और इसमें देख लीजिए साठ सीटें हैं। इंटरमीडिएट टेन प्लस टू समकक्ष परीक्षा, भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान और जीव विज्ञान अथवा गणित एवं अंग्रेजी विषय के साथ उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। तो ये गणित वाले, मैथ वाले भी स्टूडेंट ये फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं और विज्ञान वाले तो कर भी कर ही सकते हैं। चलिए सिक्स नंबर पे देखते हैं आप, सिक्स, सेवन और एट ये दोनों नर्सिंग कोर्स हैं। सिक्स नंबर डिग्री कोर्स है, सेवन नंबर डिप्लोमा कोर्स है, एट नंबर डिप्लोमा कोर्स है, लेकिन तीनों जो हैं वो नर्सिंग कोर्स आ, नर्सिंग में आते हैं। तो सिक्स नंबर बीएससी नर्सिंग जो काफ़ी डिमांड में है और, और स्कोप भी बेस्ट है। चलिए ten plus two class pass with science, ये सिर्फ pass physics chemistry biology science वाले स्टूडेंट फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और जीएनएम देखते हैं, GNM ten plus two with English and must have obtained minimum चालीस परसेंट होना चाहिए और ये एलिजिबल चालीस परसेंट। और ये स्टूडेंट कौन कौन से स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं, तो ये जीएनएम के लिए सभी स्टूडेंट अप्लाई कर कर सकते हैं, वो चाहे मैथ वाले हों या चाहे साइंस वाले स्टूडेंट हों, तो सभी अप्लाई कर सकते हैं जीएनएम के लिए। तो जीएनएम जीएनएम का कोर्स आप अप्लाई कर सकते हैं। और आप आएंगे एएनएम के लिए, एएनएम ओनली लड़कियां, गर्ल्स ही गर्ल्स के लिए ये ओनली यहाँ की सीट फिलअप की जाती हैं, जो कि इसमें इकोनॉमिक्स, जियोग्राफी, कॉमर्स वाले स्टूडेंट ये फॉर्म अप्लाई ये फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। ओनली लड़कियों के लिए जीएनएम कोर्स है, एएनएम कोर्स है। जीएनएम तो लड़के और लड़कियां दोनों कर सकती हैं, इसमें गर्ल्स एंड बॉयज़ दोनों कर सकते हैं। यहाँ पे एएनएम जो है ये ओनली गर्ल्स अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए नाइन नंबर देखते हैं। नाइन नंबर अब यहीं से शुरू होता है डिप्लोमा डिग्री। तो ये जितने कोर्स हैं सब डिप्लोमा डिग्री हैं। इसमें देख लीजिए समकक्ष परीक्षा, भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान, गणित। तो इसमें मैथ मैथ वाले स्टूडेंट और बायोलॉजी वाले बायोलॉजी वाले स्टूडेंट जो होते हैं ये दोनों ये इतने डिग्री के लिए फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अब डीओटी देख लीजिए, ये ये सब डिप्लोमा डिग्री है। ऑप्टोमेट्री की, फिजियोथेरेपी की, डायलिसिस टेक्नीशियन, इसमें सीटी स्कैन और कार्डियोलॉजी टेक्नीशियन, एमआरआई और इमरजेंसी ट्रामा और डिप्लोमा इन ट्रांसफ्यूजन टेक्नीशियन, इसमें सब दो दो वर्ष के कोर्स हैं और इसमें किसी में तीस सीटें हैं, किसी में बीस, किसी में पंद्रह, आप लोग ये देख लीजिएगा। अब ये टोटल यहाँ पे कितनी सीटें हैं आप लोग की, जो ये एंट्रेंस एग्ज़ाम होगा ये छः सौ साठ छः सौ साठ सीटों के सिक्स हंड्रेड सिक्सटी सीटों के लिए ये एंट्रेंस एग्ज़ाम होने वाला है। तो चलिए हम लोग एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया नेक्स्ट वीडियो में देखने वाले हैं, क्योंकि नहीं तो वीडियो लॉन्ग हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो अभी आज ही पड़ेगी, तो आप लोग चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें और मेरे चैनल पे फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी के काफ़ी क्वेश्चन कराए गए हैं, आप लोग लगभग दो से ढाई सौ क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के हैं, आप लोग रिवाइज करिए और अभी कराए भी जाएंगे। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। स्टूडेंट आप लोग वीडियो को ज़रूर लाइक करें और शेयर ज़रूर करें और पहली बार अगर चैनल पर वॉच कर रहे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। Thank you, धन्यवाद।